हेलो दोस्तों, Siita ki kahani में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज बेला की हल्दी है, इसलिए सबने पीले रंग के कपड़े पहने हैं। घर में फूलों से सजावट की गई है और सब लोग बहुत खुश हैं। राधा ने भी बहुत सुंदर पीली साड़ी पहनी है। तो चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होने वाला है। ये आज तो बेला बुआ की हल्दी है, सब लोग बहुत मजे करेंगे। देखो मेरी कितनी सुंदर फ्रॉक। और यहाँ पर बेला भी तैयार हो रही है। यहाँ फुलझड़ी बेला का मेकअप कर रही होती है। वाह बेला, तुम बहुत सुंदर लग रही हो और तुम्हारी ये ड्रेस तो एकदम बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। और हाँ, तुम्हारा मेकअप भी मैंने अच्छे से कर दिया है। अब तुम्हें बस फूलों वाली ज्वेलरी पहननी है जो कि हल्दी में पहनती हैं। क्या कहा? बस हो गया मेरा मेकअप? इतनी जल्दी कैसे हो गया? अभी तो मैंने देखो कितना महंगा ब्रांडेड मेकअप का सामान मंगाया है, वो कब यूज़ करूँगी मैं? ऐसा करो फुलझड़ी, मेरे चेहरे पर और मेकअप लगा दो ताकि मैं बहुत ज़्यादा सुंदर दिखूं, सबसे ज़्यादा सुंदर। आखिर मेरी हल्दी है तो सबसे ज़्यादा गोरी मैं ही दिखनी चाहिए। चलो ये मेकअप लगा दो मुझे। वाह, कितने सुंदर फूल हैं, कितने प्यारे लग रहे हैं पीले रंग के फूल। और देखो मैंने भी आज पीली फ्रॉक पहनी है। देखो सोनल, मेरी फ्रॉक सबसे ज़्यादा सुंदर है। <laughs> अरे चुप हो जाओ, इतना ज़्यादा इतलाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि तुमसे ज़्यादा सुंदर तो मेरी फ्रॉक है। ये फ्रॉक मैंने विमला काकी से सिलवाई है। विमला काकी को बहुत अच्छे कपड़े सिलने आते हैं। देखो कितनी अच्छी डिजाइनिंग बनाई है मेरी फ्रॉक पर। और इसे पहनकर जब मैं गोल गोल घूमती हूँ तो ये बहुत अच्छी लगती है। <laughs> तभी चिंटू भी नए कपड़े पहनकर आ जाता है।
देखो सोनल दीदी, मैंने भी नए कपड़े पहने हैं। आज मेरी भी हल्दी है, मेरी भी शादी होगी।
क्या कहा? तुम्हारी भी शादी होगी? किसके साथ? मुझे लगता है तुम्हारी शादी छुटकी के साथ होने वाली है। <laughs> हाँ ये ठीक रहेगा, तुम ना छुटकी से ही शादी कर लो। <laughs>
हाँ, मैं छुटकी से शादी करूँगा। छुटकी मेरी दोस्त है। <laughs> आज मैं ला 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 ला, ना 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 ना, आज मेरी हल्दी है दोस्तों।
<laughs> छुटकी से शादी करोगे तो वो रोज तुम्हारे खिलौने तोड़ दिया करेगी। और तुम्हें याद है कल उसने तुम्हारी चॉकलेट भी तो छीन कर खा ली थी। <laughs> चुटकी से शादी नहीं करना, वो बहुत शरारती लड़की है, ठीक है ना?
हाँ स्वीटी दीदी, छुटकी अच्छी बच्ची नहीं है, वो मुझे पीटती है और मेरी चॉकलेट खा जाती है। मैं छुटकी से शादी नहीं करूँगा, मैं तो मुनमुन की बहन नटखटी से शादी करूँगा। <laughs>
क्या सीता दीदी, आपने अब तक पीले कपड़े नहीं पहने? अरे आपकी पीले वाली साड़ी कहाँ है? जाइए ना जल्दी से जाकर पहन लीजिए, सब मेहमान आने वाले हैं और आप अब तक तैयार नहीं हुई हैं। राधा, अभी मेरा ब्लाउज सिलकर तैयार नहीं हुआ है, मैं वही लेने के लिए मार्केट जा रही हूँ। तब तक तुम ऐसा करना कि गुलाब के फूलों से अच्छा सा गुलाब जल बना लेना और हाँ हल्दी भी अच्छे से घोल लेना। तुम्हें पता है ना कि कैसे हल्दी तैयार करनी है, सारा काम अच्छे से कर लोगी ना तुम? हाँ दीदी, मैं अच्छे से कर लूँगी। देखो मैंने गुलाब की साफ सुंदर पंखुड़ियाँ तोड़कर रख ली हैं और इन्हें अच्छे से पानी में धो लिया है। अब मैं इससे गुलाब जल बना लूँगी। दीदी आप चले जाइए, ले आइए अपनी साड़ी। हाँ ठीक है राधा, जा रही हूँ मैं, तुम अच्छे से सारा काम संभाल लेना। ऐसा बोलकर सीता बाजार की तरफ जाने लगती है। अरे सीता बहू, सीता बहू, ये बैग उठाकर कहाँ जा रही है महारानी? आज ही हल्दी है तेरी ननद की। हाँ हाँ माँ जी, मुझे पता है, सारी तैयारियाँ अच्छे से हो गई हैं। वो क्या है ना, मैं ब्लाउज़ लेने जा रही हूँ, मेरी साड़ी का ब्लाउज़ नहीं सिला है। अब मैं ये पुरानी साड़ी पहनकर तो नहीं रह सकती ना, मुझे भी अपनी नई पीले वाली साड़ी पहननी है माँ जी। अच्छा वो सब तो ठीक है, ये बता तूने हल्दी में पहनने वाली ज्वेलरी ला दी क्या? वो फूलों वाली ज्वेलरी जो लड़कियां पहनती हैं आजकल, वो ले आई थी ना बेला के लिए? हे भगवान, मैं तो वो नहीं लेकर आई माँ जी, मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझसे भूल हो गई। लेकिन अभी मैं टेलर के पास जाऊंगी तो वो ज्वेलरी भी खरीद लाऊंगी बेला के लिए। अच्छा ठीक है, मैं जा रही हूँ। हे भगवान, मैं तो कितनी भुलक्कड़ हो गई हूँ, इतनी ज़रूरी चीज़ भूल गई मैं। क्या करूँ मैं इनका, ये दोनों तो आजकल कामचोर हो गई हैं। मेरी बेटी की शादी है और ये बहुएं अच्छे से काम नहीं कर रही हैं। लो भाई बेला, मैंने तुम्हारे चेहरे पर और मेकअप लगा दिया, अब तो तुम बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही हो, पहले से भी ज़्यादा सुंदर। <laughs> अच्छा ऐसा है क्या फुलझड़ी, तुम्हारा शुक्रिया। चलो अब मैं आईने में अपना चेहरा देख लेती हूँ, मेकअप अच्छे से हो गया क्या? अरे ये क्या फुलझड़ी, तुमने तो कुछ भी नहीं लगाया। अरे थोड़ा और मेकअप लगाओ ना। देखो तुम क्या कर रही हो फुलझड़ी, लगता है मुझे खुद ही मेकअप लगाना होगा। खैर कोई बात नहीं, लाओ तुम ये मुझे दो। अरे हाँ हाँ तुम ही लगा लो बेला, इससे ज़्यादा मेकअप लगाने से तुम्हारी स्किन में एलर्जी हो सकती है, फिर बाद में मुझे मत बोलना। यह लो तुम खुद ही लगा लो। क्या बात कर रही हो तुम, इससे कोई एलर्जी नहीं होगी। ये ब्रांडेड मेकअप है, बहुत ज़्यादा महंगा, मैंने ऑनलाइन इसे परचेज़ किया है। लाओ मैं खुद ही लगा लेती हूँ, तुम्हें नहीं पता मेकअप के बारे में। अच्छा ठीक है बेला, तुम ही खुद मेकअप कर लो। मैंने कितना सुंदर तुम्हें बनाया है, लेकिन तुम ना पूरा मेकअप ही खराब कर लोगी लगता है। चलो जा रही हूँ मैं। अरे ऐसी कोई बात नहीं है, मुझे मेकअप करना अच्छे से आता है। देखो थोड़ा अच्छे से पाउडर लगाते हैं चेहरे पर ऐसे।
राधा, जो सुबह बाग से मैं ताज़ा फूल लेकर आई थी, तुमने उनसे गुलाब जल बना लिया क्या? हाँ माँ जी, देखिए मैंने कितना अच्छा गुलाब जल बनाया है। हम्म, कितनी अच्छी खुशबू आ रही है इससे। बहुत अच्छा गुलाब जल बनाया है मैंने। अरे वाह, ये तो बहुत ही अच्छा दिख रहा है राधा। माँ जी, अब बता दीजिए इसका क्या करना है। और हाँ, हल्दी भी तो तैयार करनी है। अच्छा, मैं तुम्हें बताती हूँ, तुम ऐसा करो, एक बर्तन लेकर आओ और सारा सामान उसमें डालो, ठीक है ना? फिर हम हल्दी तैयार करेंगे। यह लीजिए माँ जी, मैं बर्तन ले आई। बताइए अब इसमें सबसे पहले क्या डालना है मुझे? सबसे पहले इस बर्तन में थोड़ा बेसन डालो। ऐसा करो, दो बड़ा चम्मच बेसन डाल दो इसके अंदर। हाँ हाँ माँ जी, अभी डालती हूँ मैं। हाँ हाँ ठीक है, बस इतना बेसन बहुत है। इसे अच्छे से मिक्स करो, ठीक है ना? अब इसके अंदर एक बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर डालो। ये हाथ की पिसी हुई घर की हल्दी है, अच्छे से मिक्स करो इसे। हाँ हाँ माँ जी, अभी करती हूँ। अब इसके अंदर मिलाना है ये गुलाब जल। गुलाब जल से चेहरे पर बहुत अच्छा निखार आता है। चलो मैं हल्दी के अंदर डाल देती हूँ। इतना नहीं, थोड़ा और डाल देती हूँ। अच्छे से मिक्स करना है अभी इसे राधा, ठीक है ना? हाँ माँ जी, मैं इसे अच्छे से मिक्स कर देती हूँ चम्मच से। और इस तरह से राधा गुलाब जल मिलाकर अच्छे से हल्दी तैयार करने लगती है। अच्छे से मिक्स करना इसे, इसके अंदर कोई गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए। हाँ माँ जी, अच्छे से मिला देती हूँ मैं। यह देखो, ये हल्दी तो बनकर तैयार हो गई। चलो अब मैं इसे घर के अंदर रख देती हूँ। सारा काम मैंने अच्छे से कर लिया, बस अब तो सीता दीदी आ जाए। वाह, हल्दी बनकर तैयार हो गई। चलो देखते हैं। मैं भी आज खूब सारी हल्दी लगाऊंगी ताकि मेरा रंग भी गोला हो जाए। चलो चलो, जल्दी जल्दी हल्दी लगा लेती हैं, फिर सब मेहमान आ जाएंगे। सबसे पहले मैं लगाऊंगी। <laughs> तुम पहले क्यों लगाओगी? तुम्हारी आज थोड़ा ना शादी है। <laughs> सबसे पहले बेला बुआ और श्याम फूफा जी लगाएंगे। समझ गई बुद्धू? तुम पहले मत लगाना, जिसकी शादी होती है वो पहले लगाता है। मेरी भी शादी है, मेरी भी शादी है, मैं भी हल्दी लगाऊंगा सबसे पहले। <laughs> क्या कह रही हो चिंटू, तुम्हारी अभी थोड़ा ना शादी है, अभी तो तुम छोटे बच्चे हो। <laughs> नहीं मम्मा, मैं शादी कर लूँगा, मैं छुटकी से शादी नहीं करूँगा, वो मेरी पिटाई करती है। मैं तो मुनमुन की बहन नटखटी से शादी कर लूँगा, नटखटी अच्छी है। <laughs> ये चिंटू भी ना पता नहीं क्या बोल रहा है। <laughs> अच्छा ठीक है बच्चों, तुम खेल लो, मैं जाकर देखती हूँ बेला तैयार हुई या नहीं। बेला, अरे बेला, क्या कर रही हो? तुम्हारा मेकअप हुआ या नहीं? कब से तैयार हो रही हो तुम? हाँ भाभी, देखो मेरा मेकअप हो गया। लेकिन क्या है ना, मुझे वो वाली ज्वेलरी नहीं मिल रही जो लड़कियां हल्दी वाले दिन पहनती हैं, वो पीले फूलों वाली ज्वेलरी। अच्छा, वो फूलों वाली ज्वेलरी वो लेने के लिए सीता दीदी गई हैं, बस वो आती ही होंगी। चलो मैं जाकर देखती हूँ और तुम्हारी ज्वेलरी लेकर आती हूँ, ठीक है ना? वैसे अभी हल्दी का टाइम तो हो गया है, श्याम और उसका परिवार भी आने वाला है और हाँ, सभी मेहमान भी अब आना शुरू हो जाएंगे। ऐसा कहकर राधा बेला की ज्वेलरी लेने के लिए बाहर की तरफ चली जाती है। दोस्तों, आपको आज की वीडियो कैसी लगी? अगर इससे आगे की कहानी देखनी है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और शामिल हो जाइए बेला और श्याम की शादी में।